सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि Vitamins होते क्या हैं। कोई भी ऑर्गेनिक कंपाउंड जो बॉडी की ग्रोथ, उसकी डेवलपमेंट, उसकी इम्यूनिटी बनाए रखने या उसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू सेटिस्फाई करने में मदद करता है, वो ऑर्गेनिक कंपाउंड जो है विटामिन है। ठीक है, Vitamins जो है वो बॉडी हमारी कंप्लीटली खुद से सिंथेसाइज नहीं कर सकती, सारे Vitamins हमारी बॉडी खुद नहीं बना सकती, इसीलिए स्मॉल अमाउंट्स में इन्हें कंज्यूम करना फूड प्रोडक्ट्स के अंदर हमारे लिए बहुत ही असेंशियल होता है। Vitamins दो तरह के होते हैं, fat soluble and water soluble. Fat soluble vitamins वो होते हैं जो पानी में डिसॉल्व नहीं होते, ठीक है ना। अगर आप फैट सॉल्युबल Vitamins लेते हैं तो वो पानी में क्या है, घुलते नहीं है। फैट सॉल्युबल Vitamins है के, ई, डी एंड ए, ये चारों Vitamins क्या है, फैट सॉल्युबल, और बी और सी है वाटर सॉल्युबल Vitamins. अब इनका फर्क क्या होता है कि अगर फैट सॉल्युबल Vitamins आपकी बॉडी में एक्सेस में हो जाएं तो ये नुकसानदेह है, ठीक है ना, क्योंकि हमारी बॉडी से यूरिन के थ्रू ये बाहर नहीं आ सकते पानी में मिक्स होकर, ठीक है। वाटर सॉल्युबल अगर विटामिन बाय चांस आपकी बॉडी में ज्यादा भी हो जाए, एक्सेस भी हो जाए, तो ये यूरिन के थ्रू बॉडी से बाहर आ जाता है, ठीक है। अब इसका हम दूसरा एंगल देखते हैं। फैट सॉल्युबल Vitamins आपकी बॉडी में रहते हैं क्योंकि ये पानी के साथ बाहर नहीं आते, तो इनको बार बार कंज्यूम करने की जरूरत नहीं पड़ती फ्रीक्वेंटली। लेकिन बी और सी जो कि वाटर सॉल्युबल है, ये बॉडी से जल्दी से रिमूव हो जाते हैं, तो इसीलिए इन्हें फ्रीक्वेंटली कंज्यूम करने की जरूरत पड़ती है, ठीक है। So these are two types of vitamins, fat soluble and water soluble. Let's get started with our first vitamin, that is vitamin K. तो सबसे पहले जिस विटामिन के बारे में हम पढ़ने वाले हैं वो है VITAMIN K. एंड इसका ये देखो, ये इसका नीचे जो दिया है ये chemical name है, जिसके बारे में मैं कह रही थी कि वो पूछ सकते हैं कि ये कौन सा विटामिन होता है नाम देकर। तो इसका नाम है Phylloquinone, ठीक है, ये इसका नाम है, Scientific नेम कह सकते हैं, chemical name कह सकते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं अगर VITAMIN K हमारी बॉडी में चाहिए तो हमें क्या क्या चीजें खानी चाहिए या Sources क्या क्या है। Green leafy vegetables. अब आपने डॉक्टर्स को, आपकी मम्मी को अक्सर कहते सुना होगा, भाई हरी सब्जियां खाया करो। तो वो क्यों कहते हैं, आप देखना मैक्सिमम Vitamins जो है वो Green leafy vegetables से आपको मिलते हैं, ठीक है। सो Green leafy vegetables जो यहाँ पर आपको दिख भी रही है, ठीक है। सोयाबीन जो सेकेंड पिक्चर में आपको दिख रहे हैं, ठीक है, सोयाबीन की सब्जी बनाई जाती है। Human body can also produce vitamin K. अब क्या है कि ह्यूमन बॉडी खुद से VITAMIN K बना भी सकती है। कैसे? Through germs in the colon, यानी पार्ट ऑफ इंटेस्टाइन। हमारी small intestine में कुछ ऐसे germs होते हैं या कहीं तो कुछ ऐसे बैक्टीरियाज होते हैं जो VITAMIN K को प्रोड्यूस भी करते हैं। तो ये तो थे Sources ऑफ VITAMIN K.
Now let's move on to the functions of vitamin K. कि VITAMIN K का फंक्शन क्या है हमारी बॉडी में, क्यों ये जरूरी है। First and most important function is help blood clotting, prevents over bleeding. ठीक है, अगर VITAMIN K हमारी बॉडी में पर्याप्त है तो ब्लड क्लॉट होने की, आपने देखा होगा जैसे यह पिक्चर में देखिए खून बहता है, थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिकली it stops. ठीक है, बहुत मेजर किसी को चोट लगी हो वो अलग बात है, बहुत गहरा घाव हो, अदरवाइज आपको चोट लगती है तो खून थोड़ी देर बाद क्या होता है, जम जाता है, that is called clotting. तो अगर आपके अंदर VITAMIN K की मात्रा पर्याप्त है तो आपकी ब्लड क्लॉटिंग होगी, लेकिन अगर आपके अंदर VITAMIN K की Deficiency है तो आपका ब्लड क्लॉट होने में देर लगाता है या प्रिवेंट होता है। ठीक है, इससे आपका ब्लड लॉस ज्यादा होता है। दूसरा, maintain health of liver. Healthy liver के लिए भी VITAMIN K की क्या है, जरूरत होती है बॉडी में। Now next thing is symptoms of deficiency and excess. अगर हमारी बॉडी में VITAMIN K ज्यादा है तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है और कम है तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है। अगर बॉडी में Deficiency है VITAMIN K की, यानी VITAMIN K कम है बॉडी में, uncontrolled bleeding from wound due to difficulty in clotting. ये मैंने आपको पहले भी बताया है, VITAMIN K कम होगा तो क्लॉटिंग नहीं होगी, खून बहेगा ज्यादा। एक्सेस हो जाए तो liver को डैमेज कर सकता है, ठीक है ना, क्योंकि क्या है, VITAMIN K जो है वो एक फैट सॉल्युबल विटामिन है। फैट सॉल्युबल विटामिन को क्या होता है ना, ब्रेक डाउन करने के लिए बाइल जूसेस की जरूरत होती है जो liver प्रोड्यूस करता है। ठीक है, तो अगर बहुत ज्यादा VITAMIN K होगा तो liver को ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी उसे ब्रेक डाउन करने में और वो उसको डैमेज कर सकता है। ठीक है, तो Deficiency से लैक ऑफ blood clotting होती है और एक्सेस से liver डैमेज का खतरा होता है। So this is it about your vitamin K. Now let's move on to the next vitamin which is vitamin E. अब VITAMIN E जो है, अगर गर्ल्स हैं उनको पता होगा VITAMIN E जो है ना वो बहुत सारे ब्यूटी प्रोडक्ट्स में मिलता है, इसीलिए इसको ब्यूटी विटामिन भी कहते हैं। चाहे आपकी स्किन हो, चाहे आपके बाल हो, नेल्स हो, इन सभी को अच्छा रखने में VITAMIN E का बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन होता है। आपने सही सुना। So if you want to maintain your beauty so consume more vitamin E. ठीक है, और इसका जो नाम है Scientific वो है टोकोफेरॉल। ठीक है, VITAMIN E का नाम क्या है, टोकोफेरॉल, और इसे ब्यूटी विटामिन भी कहा जाता है। तो क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि which vitamin is named as beauty vitamin. ठीक है, Source क्या क्या है, Green leafy vegetables अगेन, या आप देखेंगे कि हरी सब्जियां जो हैं वो बहुत ही ज्यादा रिच होती हैं Vitamins में। ठीक है, तो इसे अपनी डाइट में ऐड जरूर करना चाहिए, and they are low in fat, so even if you are aiming for weight loss they are very good. ठीक है, सो Green leafy vegetables यहाँ पर सबसे पहला आपको यहाँ बीच में दिख रहा है। होल व्हीट, जैसे होल व्हीट क्या होता है, जिसमें अनाज होता है। ठीक है, होल व्हीट ब्रेड होती है, चाहे होल व्हीट पास्ता भी होता है। सीरियल्स, nuts, sprouts. Sprouts आप देखते हैं घर में क्या होता है ना, दाल भिगो कर रखते हैं, ठीक है ना, ओवरनाइट, फिर उसमें से वो व्हाइट व्हाइट वो कहते हैं उसको फूट जाती है, जब वो सफेद सफेद सा उसमें से निकल आता है तो कहते हैं स्प्राउट हो गई है, स्प्राउट दाल दालें।
egg yolk यानी अंडे का जो येलो पार्ट होता है वो, ये सब चीजें VITAMIN E में क्या होती हैं, बहुत रिच होती है। क्लियर है VITAMIN E का नाम क्या है और कौन कौन सी Sources से हमें VITAMIN E मिल सकता है। नेक्स्ट, Functions क्या क्या है VITAMIN E के? सबसे पहले maintains normal condition of cells and healthy skin and tissues. ये हमारी स्किन को अच्छा रखने में मदद करता है, टिश्यूज को हेल्दी रखने में मदद करता है, ठीक है ना। नॉर्मल जो हमारी सेल की वर्किंग है, जो हमारी बॉडी बहुत सारे सेल्स से बनी हुई है, मिलियंस एंड जिलियन सेल्स से, उनकी प्रॉपर वर्किंग में मदद करता है। प्रोटेक्ट रेड ब्लड सेल्स, आपको पता है हमारी बॉडी में आरबीसीज होते हैं, रेड ब्लड सेल्स, जो ऑक्सीजन कैरी करने का काम करते हैं from heart to whole body, oxygenated blood लेकर जाते हैं, ठीक है ना। तो रेड ब्लड सेल्स को ये प्रोटेक्ट करता है। एंटीऑक्सीडेशन करता है। एंटीऑक्सीडेशन का मतलब क्या होता है? Antioxidations are substances that may protect your cells against the effects of free radical molecules produced when your body break down food or is exposed to tobacco smoke and radiation. अब क्या होता है, आपने कई बार सुना होगा ग्रीन टी जो होती है ना वो एंटीऑक्सीडेंट होती है, ठीक है, बेरीज जो होती है वो एंटीऑक्सीडेंट्स होती है। सो बेसिकली एंटीऑक्सीडेंट्स होता क्या है, जब हमारी बॉडी जो है फूड को ब्रेक डाउन करती है ना, तो उस टाइम पर बहुत सारे फ्री रेडिकल्स जनरेट होते हैं, ठीक है। ये फ्री रेडिकल्स हमारे सेल्स को डैमेज कर सकते हैं। अगर हमारी बॉडी इनके एक्सपोज में, सेल्स इनके एक्सपोज में है फ्री रेडिकल्स के, तो वो क्या कर सकते हैं, हमारी बॉडी के सेल्स को डैमेज कर सकते हैं। तो उससे बचाने का काम जो है VITAMIN E करता है, ठीक है। स्मोकर्स जो होते हैं, टोबैको जो कंज्यूम करते हैं, उनके में फ्री रेडिकल्स बॉडी में ज्यादा जनरेट होते हैं, ठीक है। तो इन सब चीजों से प्रोटेक्ट करने का काम क्या करता है VITAMIN E. एनहांस करता है इम्यूनिटी को, इम्यूनिटी बढ़ाता है ताकि बीमार आप जल्दी जल्दी ना पड़े। अब जैसे कि मैंने आपको बताया था VITAMIN E बहुत सारे ब्यूटी प्रोडक्ट्स में मिलेगा। ये एक बहुत ही famous brand the Body Shop की एक क्रीम है जिसके अंदर देखिए सबसे मेन कंटेंट क्या लिखा हुआ है, VITAMIN E. तो इसके थ्रू आपको याद रखना है कि it's a beauty vitamin. Next move on to the symptoms of deficiency and symptoms of excess. अगर ये बॉडी में कम हो जाए या ज्यादा तो क्या क्या प्रॉब्लम्स आती है वो भी देख लेते हैं। अगर ये बॉडी में कम है तो एनीमिया, एनीमिया का मतलब क्या होता है, आरबीसीज की बॉडी में कमी होना, खून की कमी होना जिसको आप कहते हो वो एनीमिया है। बच्चों में एनीमिया की प्रॉब्लम हो सकती है VITAMIN E की कमी से, और एडल्ट्स में वीकनेस, फटीग, थकान, ये सब हो सकता है, ठीक है। अगर ये एक्सेस हो जाए तो low thyroxine level, low thyroxine level, thyroid के बारे में I think आप सभी ने सुना होगा, बहुत ही कॉमन डिसीज है। हमारा एक हार्मोन होता है, ठीक है ना, थायराइड ग्लैंड होता है जो एक हार्मोन सिक्रीट करता है जिसको हम थायरॉक्सिन कहते हैं, ठीक है। तो यानी क्या होता है, हमारा जो थायरॉक्सिन लेवल है वो कम हो जाता है, यानी हमारा ग्लैंड थायरॉक्सिन जो है वो कम प्रोड्यूस करना शुरू कर देता है अगर विटामिन एक्सेस हो जाए। फर्टिलिटी डिसीजेस यानी कंसीव करने में प्रॉब्लम होना, ठीक है ना।
वो फर्टिलिटी डिसीजेस VITAMIN E के एक्सेस से हो सकती हैं। Headache, dizziness, fatigue vitamin E के एक्सेस से हो सकता है। स्टमक में डिस्कम्फर्ट होना और पुअर एपेटाइट होना यानी भूख ना लगना, ये सब Symptoms हो सकते हैं अगर आपकी बॉडी में VITAMIN E ज्यादा है। Now after vitamin E, let's move on to the next vitamin, that is vitamin D. ठीक है, VITAMIN D के बारे में भी आप लोगों ने बहुत कॉमनली सुना होगा, कहते हैं धूप में बैठने से VITAMIN D मिलता है। ठीक है, इसे सनशाइन विटामिन भी कहा जाता है। ठीक है, it's another name is sunshine vitamin और इसका Scientific नेम है कैल्सीफेरॉल। ठीक है, सो VITAMIN D का Scientific नेम है वो है कैल्सीफेरॉल और इसका जो अदर नेम है वो है सनशाइन विटामिन। तो आपको इस क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि which vitamin is called sunshine vitamin. ठीक है, Source क्या क्या है VITAMIN D का? Egg yolk, cod liver oil. यहाँ egg yolk का मतलब क्या है? वही अंडे का येलो वाला part, that is egg yolk. Cod liver oil, cod liver oil क्या होता है? आपने देखा होगा सेवन सीज के कैप्सूल्स आते थे छोटे होते, येलो येलो कैप्सूल्स आते हैं जेलेटिन वाले, that is cod liver oil. ठीक है ना, cod liver oil basically fish oil होता है। ठीक है, फिश खाने से। Our skin also produces vitamin D when exposed to sunlight. ठीक है, तो अंडे का येलो पार्ट खाने से, कॉड लिवर ऑयल लेने से, मच्छी खाने से, इन सब से VITAMIN D मिलता है। और उसके अलावा हमारी VITAMIN D बॉडी खुद भी प्रोड्यूस कर पाती है अगर हम सनलाइट से एक्सपोज्ड हो। ठीक है, इसका मतलब ये नहीं कि आप पूरा दिन धूप में बैठे रहें और टैन हो जाएं या स्किन डिसीजेस करा लें। कुछ टाइम अर्ली मॉर्निंग सनलाइट में बैठने से क्या है, VITAMIN D बॉडी को मिलता है या बॉडी सिंथेसाइज करती है vitamin D. So this is all about sources of vitamin D. Now let's move on to the functions of vitamin D. क्या functions है VITAMIN D के? Helps the body absorb and utilize calcium and phosphorus so as to maintain bones, teeth and brain health. ठीक है, जितना भी आपकी बॉडी का बोन स्ट्रक्चर है, यानी जो हड्डियों से दो सौ छह हड्डियां हमारी बॉडी में हैं, उन्हें सपोर्ट करने के लिए VITAMIN D की जरूरत होती है ताकि उनमें प्रॉपर कैल्शियम फॉस्फोरस जो है वो एब्जॉर्ब हो सके। ठीक है, उनकी बोन हेल्थ बनाए रखने के लिए कैल्शियम और फॉस्फोरस की जो जरूरत है वो उसमें एब्जॉर्ब हो सके, उसके लिए VITAMIN D की जरूरत होती है। ठीक है, maintain normal calcium level in blood, हमारे ब्लड में जितना रिक्वायर्ड कैल्शियम लेवल है वो मेंटेन रहे, इसके लिए भी VITAMIN D की जरूरत पड़ती है। Now let's see what are the deficiencies and symptoms of excess of vitamin D. यानी अगर हमारी बॉडी में deficiency है VITAMIN D की तो क्या होगा और अगर एक्सेस है तो क्या होगा। ठीक है, अगर बच्चा है कोई तो उसमें रिकेट्स की बीमारी हो सकती है। क्या होता है Deficiency होने से VITAMIN D से रिकेट्स में? नॉक्ड नीज। नॉक्ड नीज क्या होता है? आपने बच्चे देखे होंगे बहुत जो कमजोर होते हैं, उनकी जो ये गोडे होते हैं ना, ये अंदर की तरफ झुके हुए होते हैं। ठीक है, टांगों में बहुत वीक टांगे होती हैं और ये गोडे जो हैं वो अंदर की तरफ झुके होते हैं, that is called rickets. इसे इंग्लिश में नॉक्ड नीज भी कहते हैं, यानी जो घुटने हैं दोनों वो एक दूसरे की तरफ थोड़े से टिल्टेड होते हैं, वो होता है रिकेट्स। एडल्ट्स में क्या हो सकता है? ऑस्टोमलेशिया एंड ऑस्टियोपोरोसिस। ठीक है, ऑस्टोमलेशिया और ऑस्टियोपोरोसिस में ज्यादा फर्क नहीं है, दोनों में क्या है, बोन डेंसिटी जो है वो बहुत ज्यादा अफेक्ट होती है।
Bone density. Osteomalacia का मतलब क्या है? अगर आपकी बोन्स बहुत ज्यादा इजीली ब्रेकेबल है, ये तब तक नहीं पता चलता है जब तक कोई बोन में इंजरी ना हो, यानी फ्रैक्चर वगैरह ना हो, तब तक इस बीमारी के बारे में पता नहीं चलता है। और ऑस्टियोपोरोसिस का मतलब क्या है? बोन डेंसिटी का कम हो जाना। यहाँ पिक्चर में देखिए, दो बोन डेंसिटीज मैंने यहाँ दिखाई है। यहाँ ये देखिए कितनी हार्ड लग रही है ये बोन, ठीक है। और ऑस्टियोपोरोसिस जिसको हो उसकी इस तरह की बोन हो जाती है, मतलब एम्प्टी स्पेसेस जो है बोन्स के बीच वो बढ़ जाती है, डेंसिटी कम हो जाती है। And osteomalacia and osteoporosis both are more common in females, ठीक है। So if you are a girl और if you are a woman then it's more important कि आप VITAMIN D की कंजम्पशन एंड सन एक्सपोजर का ध्यान रखें, ताकि आपको इन दोनों बीमारियों से अपनी बॉडी को इम्यूनिटी प्रोवाइड कर सके, ठीक है। Symptoms of excess, अगर बहुत ज्यादा हो जाए VITAMIN D तो क्या हो सकता है? सबसे पहले कैल्सिफाइड कार्टिलेज। कैल्सिफाइड कार्टिलेज क्या है कि आपकी कार्टिलेज के अंदर कैल्शियम सॉल्ट्स डिपॉजिट हो जाते हैं। कार्टिलेज एक मसल टाइप का जो होता है जो बोन से कम स्ट्रांग होता है, फ्लेक्सिबल होता है वो, और वो बोन्स के बीच, जॉइंट्स के बीच, जितने आपके जॉइंट्स होते हैं ना, चाहे एल्बो जॉइंट हो या एंकल जॉइंट हो, इनके बीच प्रेजेंट होती है कार्टिलेज, ठीक है। अगर कार्टिलेज की लेयर के अंदर कैल्शियम का डिपोजिशन बहुत ज्यादा हो जाता है तो उसे कैल्सिफाइड कार्टिलेज कहते हैं। तो ये पहला एक्सेस होने का सिम्टम है। दूसरा, high calcium level in blood causes abnormal heart beat and damage organs such as kidneys. अगर बहुत ज्यादा ब्लड में कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन हो जाए VITAMIN D हाई होने की वजह से, तो हार्ट बीट एबनॉर्मल हो जाती है और किडनी को जो है वो डैमेज कर सकती है, ठीक है। वॉमिटिंग और डायरिया की सेंसेशन होना, सोर आईज, आंखें दुखना, इची स्किन, स्किन में बहुत ज्यादा इचीनेस यानी कि खुजली होना, ये सब Symptoms हो सकते हैं एक्सेस ऑफ VITAMIN D के, ठीक है। Now let's move on to the next vitamin which is vitamin A. ये एक और विटामिन है जो बहुत ज्यादा आजकल ब्यूटी इंडस्ट्री जो है वो इस्तेमाल कर रही है। क्यों कर रही है? क्योंकि इसमें एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज या एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज, जिस जो भी नाम से आप इसे बुलाते हैं, वो होती है, ठीक है। एज को रोकने के लिए ये प्रोडक्ट जो है, ये विटामिन जो है बहुत ज्यादा अच्छा काम करता है और इसका chemical name है रेटिनॉल, ठीक है। तो जो दवाइयों में या अगर मैं कहूँ ये कॉस्मेटिक्स में पाया जाता है तो रेटिनॉल के नाम से ही पाया जाता है, ठीक है। Sources कहाँ क्या है इसके, कहाँ से VITAMIN A हमारी बॉडी को मिल सकता है? डेयरी प्रोडक्ट्स, दूध, दही, मक्खन, घी, पनीर, जितने भी डेयरी प्रोडक्ट्स हैं they are rich in vitamin A. Cod liver oil, again मैंने आपको बताया था ना येलो येलो कैप्सूल्स, इस तरह की येलो कैप्सूल्स होती हैं फिश ऑयल की, ठीक है। This is cod liver oil. Dark green and yellow vegetables, again हरी सब्जियां।
and fruits. तो इन सभी प्रोडक्ट से आपकी बॉडी को VITAMIN A मिलता है। Now let's see why vitamin A is important. First, maintains eye health. This is the primary function of vitamin A कि आंखों की गुड हेल्थ जो है, हमारी आंखें प्रॉपरली काम करें उसके लिए काम करता है। Promotes growth and development, maintains healthy bones and teeth. हमारे बोन्स हेल्दी रहे, टीथ हेल्दी रहे, उसके लिए काम करता है। Enhance the protection and regeneration of cell and mucous membrane. ठीक है, क्या करता है कि सेल की रीजनरेशन, जो डैमेज होते रहते हैं सेल, वो अपने आप को रीजनरेट करते नहीं, ठीक है, उस प्रोसेस में ये हेल्प करता है। Maintains healthy respiratory and intestinal tracts. हमारे इंटेस्टाइन के जो ट्रैक्ट्स हैं जहाँ से खाना गुजरता है, डाइजेशन का प्रोसेस जहाँ होता है, वो हेल्दी रहे। रेस्पिरेटरी जो हमारा ट्रैक है ओसोफेगस वाला, ठीक है, वो सारा हेल्दी रहे। Maintain healthy hair, nails and skin. ठीक है, अच्छे बाल, अच्छे नाखून, अच्छी स्किन, ये सब मेंटेन करने में VITAMIN A मदद करता है। Now symptoms of deficiency and symptoms of excess. अगर VITAMIN A की बॉडी में कमी है तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो हो सकती है वो है नाइट ब्लाइंडनेस और ड्राई आईज। ठीक है, नाइट ब्लाइंडनेस का मतलब क्या है, सनसेट के बाद इंसान की विजन जो है वो खत्म हो जाती है, उसे दिखना बिल्कुल बंद हो जाता है, that is night blindness. Dry eyes का मतलब क्या है कि आंखों में आपके पानी सा होता है जिसको आप एक्वस ह्यूमर कहते हैं, उसकी कमी हो जाने से आंखों में खिंचाव सा महसूस होता है, that is dry eyes. Skin dry होना, स्टमक में डिस्कम्फर्ट होना, ग्रोथ प्रॉपर ना होना, वीक बोन्स और टीथ होना, ये सब VITAMIN A की Deficiency से हो सकता है। ठीक है, यहाँ पर पिक्चर में मैंने आपको दिखाया भी है कुछ ब्यूटी प्रोडक्ट्स है। देखो ओले जो है, या रेटिन ए क्रीम है, बायोपिल क्रीम है, मैं देखो यहाँ पर भी रेटिडर्म यहाँ पर लिखा है, सीरम देखो यहाँ पर रेटिनॉल लिखा है, यहाँ पर आपका रेटिन लिखा है। तो ऐसे अलग अलग नामों से रेटिनॉल जो है वो सीरम्स में और क्रीम्स में आने लगा है due to its anti ageing properties. ठीक है, अगर एक्सेस में हो जाए VITAMIN A तो क्या प्रॉब्लम होती है? Dry, scaly, peeling, itching skin, यानी कि खुजली होना स्किन पर, ठीक है, रैश होना, ऊपर से स्किन की लेयर्स उतरना ड्राई, ये सारे Symptoms हो सकते हैं। हेयर लॉस होना, पुअर एपेटाइट होना, थकावट महसूस होना, वॉमिटिंग, स्टमक डिस्कम्फर्ट, liver को डैमेज होना, ज्यादा इंजरी होना liver में, हेडेक, बोन पेन, हड्डियों में दर्द होना, नर्वसनेस होना, इरिटेशन होना जल्दी। सो now next Jin vitamins के बारे में हम पढ़ने वाले हैं वो है विटामिन B complex. ठीक है, जिसके अंदर बहुत सारे Vitamins आते हैं। सो let's see कौन कौन से आते हैं। Vitamin B one, B two, B six, B twelve. See और भी बहुत सारे Vitamins होते हैं बी विटामिन B complex के अंदर, उनकी कैटेगरी के अंदर, लेकिन वो सब Competitive Exams में नहीं पूछे जाते। सो फोर मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है जिन पे क्वेश्चन आता है वो मैंने यहाँ डिस्कस किए हैं।
सबसे पहले बात करते हैं विटामिन B one की, जिसका नाम है थायमिन। ठीक है, Source क्या है? स्प्राउट्स एंड यीस्ट। ठीक है, स्प्राउट्स आपको मैंने पहले बताया था, दालें जो होती हैं जब उन्हें पानी में भिगोकर रखा जाता है ओवरनाइट, वो सफेद सफेद से उसके ऊपर से ना आ, कुछ रूट टाइप की निकल आती है, that is called sprouts. Yeast जो है बहुत सारी चीजों में आपको मिलता है, इवन ब्रेड के अंदर भी यीस्ट प्रेजेंट होता है। ठीक है, सो इन दोनों चीजों से, स्प्राउट्स एंड यीस्ट से विटामिन B one जो है आपकी बॉडी को मिलता है। अगर विटामिन B one की Deficiency हो तो जो डिसीज कॉज होती है वो है बेरी बेरी। ठीक है, बेरी बेरी क्या होता है? ये दो तरह का होता है, wet beri beri and dry beri beri, दो तरह की डिसीज हो सकती है। अगर वेट बेरी बेरी का इंसान शिकार है तो वो उसके सर्कुलेटरी सिस्टम, ठीक है, यानी ब्लड जो फ्लो होता है हमारी बॉडी में, उसको अफेक्ट करता है और बहुत ज्यादा सीवियर होने पर हार्ट स्ट्रोक, शॉर्ट ब्रेथ, ठीक है, इनकी प्रॉब्लम दे सकता है। और अगर ड्राई बेरी बेरी का प्रॉब्लम है तो वो आपके मस्कुलर सिस्टम, यानी जो मसल्स हैं आपकी बॉडी, उनको अटैक करता है, उससे पैरालिसिस हो सकता है, ठीक है, या सोर फीट हो सकता है। ठीक है, तो बेरी बेरी जो है दो तरह का होता है और दोनों ही विटामिन B one की Deficiency से होता है। ठीक है, Source क्या है, कहाँ से विटामिन B one आपकी बॉडी को मिल सकता है? स्प्राउट्स एंड यीस्ट के कंजम्पशन से। Now the next vitamin is vitamin B two, जिसका नाम है राइबोफ्लेविन। ठीक है, Source इसका है स्प्राउट्स, काउज मिल्क, जो येलो गाय, एक तो भैंस का दूध होता है ना, वो नहीं, जो गाय का दूध होता है जो येलोइश इन कलर होता है, वो Source होता है विटामिन बी टू का। इसकी Deficiency से डिसीज कौन सी हो सकती है? Cheilosis and ulceration. Ulcers तो आपको पता है, पेट में अल्सर्स हो जाते हैं, मुंह में अल्सर्स हो जाते हैं, बेसिकली एक जख्म तरह का होता है, ओपन वूंड, ठीक है ना, वो होता है अल्सर, उसको उसका क्रिएट होना होता है अल्सरेशन। ठीक है, चिलियोसिस क्या होता है, यहाँ पिक्चर में देखिए, ये होठों के पास दोनों एक्सट्रीम कॉर्नर्स पे ये ऐसे लाल लाल से घाव हो जाना, ये होता है चिलियोसिस। ठीक है, और ये किससे होता है? विटामिन बी टू की Deficiency से। Now let's move on to the next vitamin, that is vitamin B six, जिसका नाम है पायरिडॉक्साइन या पायरिडॉक्सिन, जो भी आप इसकी प्रोनाउंसिएशन करना चाहें, विटामिन B six. ठीक है, ये रिस्पॉन्सिबल क्या है? It is responsible for remembering dreams. इसका बड़ा ही यूनिक फंक्शन है हमारी बॉडी में, यानी it works on your subconscious mind. ठीक है, सपने याद रखने में विटामिन B six आपकी बॉडी में काम करता है। तो अगर आप कहते हैं कि यार मैं सुबह उठता हूँ तो मुझे बिल्कुल भी सपने अपने याद नहीं रहते, सो it's time कि आप अपनी विटामिन B six की कंजम्पशन को बढ़ा दें ताकि आपको अपने सपने याद रहें। ठीक है, Symptoms of Deficiency क्या है? एनीमिया होना, यानी आरबीसीज की बॉडी में कमी होना, नर्वसनेस फील होना, इंसोम्निया यानी नींद ना आना, ठीक है, डिप्रेशन फील होना, मसल में क्रैम्प्स होना, ये सब symptoms of deficiency of vitamin B six हो सकते हैं। Last and final vitamin of vitamin B complex is B twelve. ठीक है, Source क्या है? Dairy products, eggs, fish, meat and poultry. यानी ये सिर्फ एनिमल Sources से ही मिलता है, एनिमल प्रोडक्ट्स, चाहे वो वेजिटेरियन हो या नॉन वेजिटेरियन, उन्हीं से आपको विटामिन बी ट्वेल्व मिलता है। और इसकी Deficiency से क्या है, एनीमिया हो सकता है। ठीक है ना, क्या होता है, विटामिन बी ट्वेल्व जो है ना वो आरबीसीज यानी रेड ब्लड सेल्स को जनरेट करने में हेल्प करता है। ठीक है, उनकी डेवलपमेंट में हेल्प करता है। तो अगर विटामिन बी ट्वेल्व की कमी होगी तो आरबीसीज बॉडी में प्रोड्यूस नहीं होंगे, आरबीसीज प्रोड्यूस नहीं होंगे तो ऑक्सीजन नहीं ब्लड में फ्लो होगा। ठीक है ना, तो एनीमिया, खून की कमी होती है अगर आरबीसीज कम होते तो एनीमिया की बीमारी जो है उससे जनरेट हो सकती है। ठीक है, सो क्लियर हुए चारों vitamin B one, B two, B six and B twelve. इन्हीं में से क्वेश्चन जो है जनरली पूछा जाता है, या तो इनका Source पूछा जाता है या इनकी जो Deficiency से डिसीज होती है वो पूछी जाती है। So now let's move on to the next vitamin जो कि बहुत ही कॉमनली सुना हुआ विटामिन है, that is vitamin C. ठीक है, नाम क्या है इसका? Ascorbic acid. ठीक है, एस्कॉर्बिक एसिड जो है वो क्या है? Another name for vitamin C. यहाँ पर देखिए नींबू बना है, ऑरेंज बना है, तो VITAMIN C जो है सारे सिट्रस फ्रूट्स यानी रसीले फ्रूट्स में, या मैं कहूँ थोड़े खट्टे जो फ्रूट्स होते हैं टेस्ट में, उनके अंदर VITAMIN C भरपूर मात्रा में होता है, जैसे कि orange, grapefruit, lemon, strawberry, black currant, kiwi, ठीक है ना, टोमेटो के अंदर, Green leafy vegetables में, ठीक है, ग्रीन पेपर में। इसके अलावा इंडियन गूसबेरी जिसको आप कहते हैं आंवला, ठीक है, वो भी बहुत अच्छा Source होता है VITAMIN C का। तो इन सभी Sources से आपको VITAMIN C जो है वो मिल सकता है। Now let's see functions of vitamin C. काफी सारे functions हैं VITAMIN C के, जैसे कि आप देख सकते हैं। सबसे पहले कोलेजन बॉडी में बनाने में मदद करता है। ठीक है, कोलेजन क्या है? Collagen is skin cement. हमारा स्किन जिस सीमेंट से बना हुआ है वो कोलेजन है। धीरे धीरे उम्र के साथ कोलेजन कम होता है, इसीलिए हमारे चेहरे पर झुर्रियां पड़ने लगती हैं। ठीक है, सो अगर आप चाहते हैं कि आपकी स्किन हमेशा यंग रहे, ब्राइट रहे, तो कोलेजन की प्रोडक्शन में मदद करने वाला VITAMIN C आप कंज्यूम करें। ठीक है, promotes the growth and repair of cells, gum, teeth, blood vessels and bones. ठीक है, next, help healing after operation and injury. So अगर you have gone through a long, you know, जो बीमारी है उससे आप गुजरे हैं या कोई इंजरी आपको रही है या कोई ऑपरेशन हुआ है, so it's good to consume vitamin C. आप VITAMIN C के सप्लीमेंट्स ले सकते हैं। कैल्शियम एंड आयरन की एब्जॉर्प्शन में मदद करता है, इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, यानी आप बीमार ना पड़े फ्रिक्वेंटली, आपकी इम्यूनिटी बनी रहे, उसमें VITAMIN C हेल्प करता है।
Now let's see कि अगर Deficiency हो विटामिन C की तो क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं और एक्सेस हो तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है। अगर Deficiency है तो सबसे पहली प्रॉब्लम है स्कर्वी। स्कर्वी में क्या होता है ना, इंसान को बहुत थकावट महसूस होगी, फटीग होगा और ब्लीडिंग होने लगती है, स्किन आपकी वीक हो जाती है बेसिकली, गम्स से ब्लीडिंग होना, ये सब होता है स्कर्वी के Symptoms जो भी नीचे लिखे हुए हैं, जैसे गम इन्फ्लेमेशन, ब्लीडिंग, दांतों का गिरना, स्किन की ब्लीडिंग आसानी से होना, कैपिलरीज का बर्स्ट होना, वीकनेस फील करना, फटीग फील करना, बोन में पेन होना, स्वोलन एंड एकिंग जॉइंट्स होना, ये सब स्कर्वी के ही Symptoms हैं। और ये होते क्यों हैं? विटामिन C की Deficiency से। एक्सेस में हो अगर विटामिन C आपकी बॉडी में तो एब्डोमिनल पेन हो सकता है। ये नहीं कि सारा दिन नींबू पानी पीते रहे, है ना, क्योंकि इससे पेट में दर्द हो सकता है, डायरिया हो सकता है, किडनी में स्टोन हो सकता है। ये प्रॉब्लम्स होती है excess of vitamin C consumption से। ठीक है, so with this, this is the end of the video. I have discussed all the important vitamins and their deficiencies और उनके एक्सेस से क्या बीमारियां होती हैं आपके साथ। So if you have liked this video, आपको पसंद आया है and you found it useful, then do not forget to hit the like button.